दरअसल एक समय था जब कहा जाता था कि BSNL के कर्मचारी ग्राहकों से सीधे मुंह तक बात नहीं करते, लेकिन समय ने पलटा खाया और BSNL अब तेजी के साथ पॉपुलर होना शुरू हो चुका है, क्योंकि चारों तरफ जहां देखो हर कोई अब BSNL की ही बातें कर रहा है। और BSNL के कर्मचारियों को अब यह लगने लगा कि उन्हें एयरटेल, JIO और वीआई के ग्राहकों को खुद की कस्टमर में बदलने का एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी मिल चुकी है। इसलिए BSNL के कर्मचारियों को एक नई ऊर्जा मिल रही है और BSNL के कर्मचारी भी नए प्लान को लेकर आगे बढ़ रहे हैं। और ओवरऑल देखा जाए तो BSNL ने हाल ही में जो घोषणा की है उसने सबको हैरान करके रख दिया है। आपको बता दें कि आज तक जिस BSNL को कहा जाता था कि आज ढंग से 4G नेटवर्क तक प्रोवाइड नहीं कर पाता, यही BSNL अब पावर में आ चुका है, क्योंकि हाल ही में BSNL की तरफ से रिसेंटली 10,000 4G टावर को इंस्टॉल किया जा चुका है और अब जल्द ही BSNL की तरफ से 4G सेवा प्रोवाइड करने की नई सुविधा लॉन्च करने जा रहा है। और इसके प्लान इतने ज्यादा सस्ते हैं कि इंटरनेट की हाई स्पीड को हर कोई आसानी से अफोर्ड कर सकता है। यहां तक कि देखा जाए तो अप्रैल के महीने तक 2000, 3000 या फिर मुश्किल से 3500 तक ही इस कंपनी के 4G टावर मौजूद थे। लेकिन जब BSNL को रियलाइज हुआ कि जल्द ही एयरटेल, JIO और वीआई ये तीनों टेलीकम्युनिकेशन कंपनियां अपने रिचार्ज प्लान को 20 से 25% तक महंगा करने जा रही हैं, तो BSNL पावर में आ गया और अपने टावर को तेजी से बढ़ाना शुरू कर दिया। जहां किसी को खबर भी नहीं थी कि BSNL इतनी तेजी के साथ मार्केट में आने की तैयारी बना रहा है। और जैसे ही तीनों टेलीकम्युनिकेशन कंपनियों ने अपने प्लान की कीमत महंगी की, वैसे ही अचानक से BSNL अपने टावर की संख्या को बढ़ाकर 10,000 4G टावर को एक्टिव कर दिया। BSNL यहां पर भी रुकने वाला नहीं है और BSNL जल्द ही हजारों की संख्या में और भी 4G टावर को इंस्टॉल करने जा रहा है। और आपको जानकर हैरानी होगी कि इन टावर्स में वह कैपेबिलिटी डाली गई है जिससे इन टावर्स को आसानी से अपग्रेड करके 5G टावर्स बनाया जा सकता है। और BSNL का प्लान है कि 2025 में इन्हें 5G टावर में अपग्रेड कर दिया जाएगा। यानी कि देखा जाए तो अब एयरटेल, JIO और वीआई को उसकी औकात दिखाने के लिए BSNL कमर कस चुका है। फिलहाल आपको बता दें कि टेलीकम्युनिकेशन सेक्टर में JIO, एयरटेल और वीआई तीन ही ऐसी कंपनियां हैं जो इस समय अपना राज चला रही हैं और इसमें से भी सबसे ज्यादा यूजर JIO के हैं। और इस बार इन तीनों कंपनियों ने मिलकर अपने प्लान को अचानक से इतना ज्यादा महंगा कर दिया है कि जो इसके कस्टमर है वह पूरी तरह से परेशान हो चुके हैं।
और इस समय ट्विटर पर बायकॉट JIO ट्रेंड करने लगा है, यानी कि लोग किस तरह से JIO को लेकर गुस्सा है, इसका अंदाजा आप इसी से लगा सकते हैं। और लोगों में इस तरह से गुस्सा छाया हुआ है कि JIO का जो अभी राज चल रहा है, वहां जल्द ही BSNL का राज आने वाला है। देखिए, लोगों में इस बात का गुस्सा है कि जब JIO आया था तो उस समय भारत के कोने-कोने में इंटरनेट नहीं फैला था, ये असलियत है, क्योंकि JIO ने ही सस्ता डेटा बेचकर भारत के कोने-कोने में इंटरनेट पहुंचाया है, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन उस समय JIO की यह मार्केटिंग स्ट्रेटजी थी, लोगों को यह पता था कि आगे चलकर JIO इंटरनेट का रेट बढ़ जाएगा, लेकिन इतना बढ़ जाएगा इसके बारे में किसी ने सोचा भी नहीं था। और पिछले दस सालों में JIO ने जितना डाला है मार्केट में, उससे डबल या ट्रिपल निकालने के लिए मूड में आ गया है, जिसके पीछे वह हाथ धोकर जुट चुका है। और JIO के प्लान ऐसे टाइम पर महंगे किए गए हैं जिस समय भारत के जो नौजवान हैं वह पूरी तरह इंटरनेट पर डिपेंड हो चुके हैं। यानी कि देखा जाए तो इस तरीके से पहले गुलाम बनाया गया, उसके बाद पूरी तिजोरी खाली करने का प्लान बना चुका है। और इसी बात को लेकर इंटरनेट यूजर की मन में गुस्सा छाया हुआ है, और खासकर भारत के युवाओं को। और इसी बीच BSNL इन लोगों को अपनी तरफ खींचने का पर्टिकुलर मौका बिल्कुल भी नहीं छोड़ रहा है और BSNL अपने सोशल अकाउंट्स पर लगातार नए-नए ऑफर जारी कर रहा है। और हाल ही में सबसे बड़ा ऑफर जो निकल कर आया है वह है इनका ईयरली प्लान, क्योंकि मात्र पंद्रह सौ पंद्रह रुपए में यह साल भर के लिए अनलिमिटेड कॉल और इंटरनेट डाटा ऑफर कर रहे हैं। और बड़ी बात यह है कि आज के समय में इतना सस्ता इंटरनेट कोई भी कंपनी प्रोवाइड नहीं कर रही है।